आज मैं आप लोगों को इस कहानी के माध्यम से कुछ रहस्यों पर से पर्दा उठाने का प्रयास कर रहा हूं। तो चलिए सुनते हैं ये कहानी।
Adbhut Kahani में आपका स्वागत है। इस चैनल को सब्सक्राइब या फॉलो करना नहीं भूलिएगा। साथ ही शेयर और लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, ताकि मैं आपको अच्छी अच्छी प्रेरणादायक कहानियाँ उपलब्ध कराता रहूँ। इसको आप Spotify podcast, Google podcast, Apple podcast पर भी सुन सकते हैं। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।
भगवान श्री हरि Vishnu के वैकुंठ लोक में दो द्वारपाल थे, जिसका नाम जय और Vijaya था। वे अपना कर्तव्य पालन कर रहे थे। एक बार ब्रह्मापुत्र सनकादिक मुनि वैकुंठ लोक देखने आ उपस्थित हुए। घूमते घूमते जैसे ही वे श्री हरि के द्वार के पास आए और अंदर जाने लगे, उसे Jayavijay ने अंदर जाने से रोक दिया। सनकादिक मुनि बाल रूप में आए थे, इसीलिए द्वारपाल उसे पहचान न सका। बच्चा समझकर द्वारपाल ने उसके साथ मजाक किया और बोला, प्रभु अभी स्नान कर रहे हैं, आप लोगों को एक पहर रुकना पड़ेगा। वे चारों सनकादिक एक पहर रुक गए। फिर द्वारपाल बोला, एक पहर और रुकना होगा, क्योंकि प्रभु अभी भोजन कर रहे हैं। वे लोग दूसरे पहर भी रुक गए। फिर द्वारपाल बोला, एक पहर और रुकना पड़ेगा, क्योंकि प्रभु अभी शयन कर रहे हैं। वे लोग तीसरे पहर भी रुक गए। फिर भी जब उन्हें बच्चे समझकर जाने नहीं दिया गया, तब सनकादिक ऋषि को क्रोध आ गया। वे बोले, वैकुंठ में ऋषि मुनि और ब्राह्मण को प्रभु दर्शन के लिए कोई समय की पाबंदी नहीं है, फिर भी तुम दोनों हम चारों ऋषियों को तीन पहर इंतजार करवाया। तब वे क्रुद्ध होकर दोनों द्वारपाल जय और Vijaya को श्राप दिए, जाओ, तुम दोनों तीन युग में राक्षस कुल में जन्म लोगे। और चारों सनकादिक वहां से विलुप्त हो गए। ये बात जब प्रभु श्री हरि को मालूम हुई, तब वे बोले, तुम लोगों को उनके साथ मजाक नहीं करना चाहिए। मुनि का श्राप है, इसमें मैं भी कुछ नहीं कर सकता हूं। तुम दोनों को उन्हीं के शरण में जाना होगा, वे ही उद्धार का कोई उपाय बताएंगे। तब जय और Vijaya उसी क्षण सनकादिक मुनि के पास पहुंच गए। प्रणाम कर अपनी गलती स्वीकार किए और उस श्राप से मुक्ति का उपाय पूछा। तब सनकादिक मुनि प्रसन्न होकर बोले, श्राप तो निष्फल नहीं होगा, लेकिन उस योनि से मुक्ति का उपाय बतलाता हूं। तुम्हारा जन्म महाप्रतापी राक्षस के रूप में होगा। तुम्हारी कीर्ति तीनों लोक में होगी और तीनों युग में तुम्हारी मुक्ति भगवान श्री हरि के हाथों होगी। यह वचन सुनकर Jayavijay अति प्रसन्न हुआ। उसी समय वे दोनों पतित होकर पृथ्वी लोक में जन्म लिए। पहला जन्म हिरण्यकश्यप और हिरण्याक्ष के रूप में हुआ, जिसका वध श्री हरि ने नरसिंह रूप में प्रकट होकर किया।
दूसरा जन्म रावण और कुंभकर्ण के रूप में लिया और भगवान श्री राम के हाथों उनका वध हुआ। तीसरा जन्म कंस और शिशुपाल के रूप में हुआ, जिसका वध भगवान श्री कृष्ण द्वारा कृष्ण अवतार में हुआ। इस प्रकार तीनों जन्म में भगवान के द्वारा उनको मुक्ति मिली और वे वैकुंठ धाम को गए। इस प्रकार सनकादिक मुनि के श्राप से उनका उद्धार हुआ। जबकि कुछ लोगों का कहना है कि माता सीता का रावण अपहरण किया, इसीलिए भगवान राम ने उसका वध किया। उसका वध तो हनुमान जी भी कर सकते थे, क्योंकि हनुमान रुद्र यानी शिव के एकादश अवतार थे। उन्होंने इसीलिए रावण को नहीं मारा क्योंकि सनकादिक मुनि के श्राप का उल्लंघन हो जाता। सनकादिक मुनि के श्राप से मुक्ति हेतु उसे भगवान श्री हरि Vishnu, जो त्रेता में राम के रूप में आए, उन्हीं के हाथों होना था। साक्षात माता सीता को तो हरण दूर, उसे छू भी नहीं सकता रावण, वहीं पर जलकर भस्म हो जाता। साथ ही इतना ही नहीं, जिस वक्त लक्ष्मण ने कुटी के चारों बगल लक्ष्मण रेखा खींचा था, उसको कोई भी पार नहीं कर सकता। ये भगवान श्री राम की माया थी। लक्ष्मण रेखा पार करने से पहले ही माता सीता अग्निदेव के पास चली गई। वह रावण जो सीता को ले गया था, वह माया की सीता थी। वही माया सीता को जब अशोक वाटिका से लाया गया तो उसे राम भगवान के पास आने से पहले अग्नि परीक्षा देनी पड़ी थी। वहीं पर माया सीता अग्नि में प्रवेश कर गई और वास्तविक सीता उससे बाहर निकली। यही है मायापति राम द्वारा रावण का वध की कहानी।